स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे फिजिक्स का जो एग्जाम हुआ था BPSC TRE 2.0 के द्वारा 15 दिसंबर 2023 को, उसको देखेंगे हम लोग। पार्ट थ्री इस वीडियो में देखेंगे फिजिक्स के। ऑलरेडी हमने पार्ट वन और पार्ट टू, पार्ट वन जो कि क्वालिफाइंग नेचर का था और पार्ट टू General Studies का, वो हमने कर रखा है इसी यूट्यूब चैनल पे। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आपसे अनुरोध है सबसे पहले उसको देख लीजिए आप, इसके बाद आइए हम लोग पार्ट थ्री से फिजिक्स को देखते हैं। तो आइए हम लोग देखते हैं, इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है हमारे पास। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, चंद्रमा की सतह की तरफ भेजी गई लेजर प्रकाश की किरणें दो दशमलव पाँच छः सेकंड में, में सतह से परावर्तित होकर लौट आती है। पृथ्वी के परितः चंद्रमा की कक्षा का अर्धव्यास क्या होगा? तो आपका जो अर्धव्यास हो जाएगा वो हो जाएगा three point eight four into ten to the power five kilometre. A हो जाएगा इसका राइट आंसर, ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे पास बहत्तर नंबर, बड़े समय अंतरालों के मापन की तकनीक है। आपको मापन की तकनीक बताना था, तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा रेडियो धर्मिता डेटिंग, बी हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है हमारे पास तिहत्तर नंबर, एक लैंप के सिरों पर आरोपित विभव का मान V is equals to six point zero plus minus zero point one volt तथा इसमें से प्रभावित धारा का मान I बराबर four plus minus zero point two ampere है। अगर परिपथ में खर्च ऊर्जा के मान को P बराबर वी आई से व्यक्त किया जाए तो लैंप द्वारा खर्च ऊर्जा का मान त्रुटि सीमा के अंदर होगा। आपको ये बताना है, तो ये हो जाएगा 24 प्लस माइनस 1.6 वाट, इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौहत्तर पे। हमारे सोलर सिस्टम के निकटतम स्थित तारे की दूरी 4.29 प्रकाश वर्ष है। यह दूरी प्रति सेकंड कितनी होगी? आपको ये बताना है कि प्रति सेकंड दूरी कौन सा होगा, तो 1.323 प्रति सेकंड हो जाएगा, बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर पचहत्तर। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर में आपको आवेश का नाम बताना है कि किस त्रुटि सीमा के अंदर में ये होगा, तो ये आपका होगा चालीस दशमलव zero plus minus zero point three point zero into ten to the power minus six coulomb, आपका राइट आंसर हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन है हमारे पास छिहत्तर नंबर, लंबाई मापने के लिए निम्नलिखित में से किस उपकरण से सबसे सटीक मान प्राप्त होता है? आपको ये बताना है। तो ये प्राप्त होता है आपका प्रकाशीय उपकरण, जिसके द्वारा प्रकाश की तरंग दैर्ध्य की अंदर लंबाई का मापन संभव हो, सी हो जाएगा राइट आंसर। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सतहत्तर में। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है आपके पास आ, कि प्रकाश विद्युत उत्सर्जन के लिए टंगस्टन को 2300 एंगस्ट्रॉम के प्रकाश की आवश्यकता होती है। अगर 1800 एंगस्ट्रॉम तरंगदैर्ध्य का प्रकाश इस पर आपतित होता है तो उत्सर्जन है। आपको उत्सर्जन का बताना है, तो इसमें उत्सर्जन होगा नहीं होगा क्या कुछ कहा नहीं जा सकता है, तो इसमें उत्सर्जन होगा, ए हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है आपके पास क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, इसमें आपको बताना है कि आवृत्ति क्या होगी। आवृत्ति आपको बताना है, तो आवृत्ति जो होगा वो दो दशमलव चार गुने दस के पावर बीस हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है उनासी नंबर, नाभिकीय क्रॉस सेक्शन के क्षेत्रफल को मापने हेतु प्रयुक्त क्षेत्र की छोटी इकाई को क्या कहते हैं? तो इसे कहा जाता है आपका बॉर्न कहा जाता है, बी हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है हमारे पास अस्सी नंबर। अस्सी नंबर क्वेश्चन है हमारे पास कि दो रेलगाड़ियां जिनमें से प्रत्येक की गति 30 किलोमीटर प्रति घंटा है, एक दूसरे की ओर एक ही ट्रैक पर जा रही है। एक चिड़िया 60 किलोमीटर प्रति घंटा वेग से एक रेलगाड़ी के सामने उड़ना शुरू करती है। जब दोनों रेलगाड़ियां एक दूसरे से 60 किलोमीटर की दूरी पर होती हैं और दूसरे रेलगाड़ी की ओर उड़ने लगती हैं, दूसरी रेलगाड़ी के पास पहुंचने पर चिड़िया पुनः पहली रेलगाड़ी की ओर उड़ने लगती है। रेलगाड़ी के आपस में टकराने के पूर्व चिड़िया द्वारा चली गई दूरी होगी। आपको दूरी बताना था कि चिड़िया कितना दूरी पहले तय तय की थी, तो वह है आपका 60 किलोमीटर, ये हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन इक्यासी नंबर, एक्स दिशा की ओर गति करते हुए कण के विस्थापन को समीकरण x बराबर eighteen t plus fifteen t square के द्वारा व्यक्त किया जाता है। समय t is equal to twenty five second पर तात्कालिक वेग आपको बताना है कि इसका क्या मान होगा, तो इसका सही मान हो जाएगा अठहत्तर मीटर प्रति सेकंड, सी सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है हमारे पास बेरासी नंबर। बेरासी नंबर क्वेश्चन है कि ले, लेजर द्वारा उत्सर्जित एक वर्णीय प्रकाश की आवृत्ति का मान छः दशमलव जीरो दश जीरो इंटू टेन का पावर है फोर्टीन हर्ट्ज। अगर उत्सर्जित मान दो दशमलव जीरो गुने दस के पावर माइनस तीन वाट की हो तो लेजर द्वारा प्रति सेकंड उत्सर्जित फोटॉन की संख्या आपको बताना था। तो इसमें जब फोटॉन का करेक्ट संख्या होगा वो पाँच दशमलव जीरो गुने दस के पावर पंद्रह हो जाएगा बी। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तिरासी पे। स्कूटर के स्पीडोमीटर द्वारा मापी गई गति को कहते हैं, क्या कहते हैं स्कूटर द्वारा मापी गई गति को? तत्कालिक गति कहते हैं, बी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है चौरासी नंबर, एक पदार्थ की स्थिति को समीकरण x बराबर two t square plus three t द्वारा व्यक्त किया जाता है तो उसकी चाल क्या होगी? तो उसका जो सही चाल है वो हो जाएगा असमान हो जाएगा, राइट आंसर बी। अगला क्वेश्चन है हमारे पास पचासी नंबर, एक पदार्थ की स्थिति को समीकरण x बराबर ए सिग्मा ओमेगा टी द्वारा व्यक्त किया गया है तो वह समय जिस पर विस्थापन का अधिकतम मान होगा वो क्या होगा? आपको ये बताना था, तो इसका सही मान हो जाएगा pi by two omega B. अगला क्वेश्चन है हमारे पास छियासी नंबर, किसी पिंड के वेग में परिवर्तन समय के समान अंतराल के लिए हो तो पिंड पर लगे रहे त्वरण को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो इसे कहा जाता है समान त्वरण, ए हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है हमारे पास सतासी नंबर, सीधी रेखा में गति कर रहे किसी कण का विस्थापन x बराबर ten t plus fifteen t square है, जहां x का मान मीटर में तथा t का मान सेकंड में है, औसत त्वरण का मान होगा, क्या होगा औसत त्वरण का मान? तो 90 मीटर प्रति वर्ग सेंटीमीटर होगा ए। अगला क्वेश्चन है अट्ठासी, अगर गति कर रहे कण द्वारा समान समय अंतराल में समान दूरी तय की जाती है तो कण का आरोपित त्वरण का मान क्या होगा? तो आरोपित त्वरण का मान हो जाएगा आपका शून्य ए। अगला क्वेश्चन है नवासी नंबर, एक बिल्डिंग की छत से एक गेंद ऊर्ध्वाधर रूप से ऊपर की ओर 20 मीटर प्रति सेकंड के वेग से फेंकी जाती है। अगर g बराबर 10 मीटर प्रति वर्ग सेकंड हो तो गेंद की ऊंचाई कितने तक जाएगी ऊंचाई, आपको ये बताना है। तो ये जाएगी 20 मीटर, ए हो जाएगा राइट आंसर। आगे हम लोग आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 90 पे। एक कार जो 50 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है, ब्रेक लगाने पर 6 मीटर की दूरी पर जाकर रुक जाती है। रुकने की न्यूनतम दूरी क्या होगी अगर कार की गति 100 किलोमीटर प्रति घंटा हो, आपको ये बताना था। तो जो इसका सही आंसर है वो हो जाएगा आपका 24 किलोमीटर, 24 मीटर, ए हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन इक्यानवे नंबर, क्रिकेट की एक गेंद क्षितिज से 30 डिग्री कोण बनाते हुए 28 मीटर प्रति सेकंड की गति से फेंकी जाती है। गेंद द्वारा तय की जाने वाली अधिकतम ऊंचाई आपको बताना है कि क्या होगा। तो अधिकतम ऊंचाई हो जाएगा 10 मीटर ए। अगला क्वेश्चन है आपके पास बानवे नंबर, एक रॉकेट जिसका भार 0.1 किलोग्राम है में जीरो दशमलव जीरो दो किलोग्राम ईंधन भरा हुआ है जो कि तीन सेकंड में जल जाता है। अगर वह चिकने क्षितिज ट्रैक पर विराम अवस्था से चलना शुरू करे तो संपूर्ण ईंधन जलने पर उसके द्वारा प्राप्त वेग का मान 20 मीटर प्रति सेकंड है। ईंधन के जलने पर रॉकेट से प्राप्त उछाल का मान आपको बताना था, तो जो सही मान होगा दो बटे तीन न्यूटन हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन है हमारे पास तिरानवे नंबर, तिरानवे नंबर क्वेश्चन है, आठ किलोग्राम भार का एक ब्लॉक शुरू में स्थिर अवस्था में है, आ, इसको 12 न्यूटन बल लगाकर घर्षण रहित क्षितिज सतह पर खींचा जाता है। तीन मीटर की दूरी चलने के पश्चात ब्लॉक द्वारा प्राप्त की गई गति होगी, क्या होगी आपकी गति ये बताना है। तो ये हो जाएगा तीन मीटर प्रति सेकंड ए। अगला क्वेश्चन चौरानवे नंबर, एक किलोमीटर ऊंचाई के एक टीले से कंकड़ समान एक ग्राम की एक बूंद 50 मीटर प्रति सेकंड के वेग से धरती से टकराती है तो प्रतिरोधों प्रतिरोधी बलों के द्वारा किया गया कार्य का आपको मान बताना है। तो जो सही मान हो जाएगा माइनस आठ दशमलव सात पाँच जूल, बी हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है पंचानवे नंबर, एच ऊंचाई पर झुके हुए तल के उच्चतम बिंदु से एम मात्रा के एक पिंड को छोड़ा जाता है। धरती से टकराने के एकदम पहले पिंड द्वारा प्राप्त आपको वेग का मान, वेलोसिटी का मान आपको बताना था। तो जो वेलोसिटी का सही मान है वो हो जाएगा टू जी एच का power one by two, B हो जाएगा राइट आंसर। आगे हम लोग आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर छियानवे पे। अगर स्प्रिंग बल को प्रारंभिक एवं अंतिम स्थिति स्थितिज ऊर्जा के मान के अंतर से व्यक्त किया जाए तो स्प्रिंग बल को क्या कहते हैं, आपको ये बताना है कि क्या कहते हैं। तो इसे कहा जाता है अविनाशी संरक्षी बल, ए हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन संतानवे नंबर, यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण नियम के अनुसार यदि कार्य केवल संरक्षण बलों द्वारा किया जाता है तो यांत्रिक ऊर्जा का मान क्या हो जाता है, यांत्रिक ऊर्जा का मान नियत रहता है, ए हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है अंठानवे नंबर, एम मात्रा के एक ब्लॉक को एक्सएम स्थिति तक खींचकर आराम अवस्था विराम अवस्था में छोड़ छोड़ा जाता है। अगर एक्स बिंदु पर वेग का अधिकतम मान हो तथा एक्स कॉमा माइनस एक्स एम तथा एक्स एम के मध्य स्थित हो तो एक्स का आपको मान बताना था।
तो शून्य हो जाएगा, एक्स एक्स का मान शून्य हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन है हमारे पास निन्यानवे नंबर। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन, एक आदमी अपना भार कम करना चाहता है, वह एक हज़ार बार सौ किलोग्राम के एक पिंड को जीरो दशमलव पाँच मीटर तक उठाता है। यदि प्रत्येक बार भार को नीचा करने पर संचित स्थित ऊर्जा खर्च हो जाए तो गुरुत्वाकर्षण बल के विरुद्ध किया गया कार्य आपको बताना है कि कितना होगा। तो ये आपका हो जाएगा चार हज़ार नौ सौ जूल, ये हो जाएगा राइट आंसर। एक इसके बाद है क्वेश्चन सौ नंबर, बीस किलोग्राम भार का एक बच्चा छः मीटर ऊंचाई की घुमावदार फिसल पट्टी पर फिसलता है। अगर वह स्थित स्थिर अवस्था से फिसल पट्टी के उच्चतम बिंदु से फिसलना शुरू करे तो फिसल पट्टी की सतह पर पहुंचने पर तय वेग का मान क्या होगा? तो इसका जो सही मान है वो हो जाएगा आपका 11 मीटर प्रति सेकंड ए। अगला क्वेश्चन 101 नंबर है, एक स्प्रिंग को दो बराबर भागों में काट दिया जाता है, प्रत्येक भाग का स्प्रिंग स्थिरांक का मान होगा, आपको ये बताना है कि क्या मान होगा। तो पूर्व स्प्रिंग के स्थिरांक का दोगुना हो जाता है मान, बी हो जाएगा राइट आंसर। आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 102, अगर किसी पिंड के संवेग को 300 परसेंट बढ़ा दिया जाए तो संवेग में प्रतिशत वृद्धि कितना होगा? आपको प्रतिशत वृद्धि का बताना है कि कितना प्रतिशत आपका वृद्धि हो जाएगा। तो इसमें 100 प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी, सी हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन 103 नंबर, कॉस्मिक किरणों का एक प्रयोग आ, करते समय 10 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट के एक इलेक्ट्रॉन तथा 100 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट के एक प्रोटॉन का पता चलता है, उसके वेग में क्या संबंध होगा आपको ये बताना था। तो इसमें आपका एक इलेक्ट्रॉन का वेग अधिक होगा, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 104 नंबर, एक रॉकेट का बाहरी आवरण पृथ्वी से चंद्रमा की सतह पर उड़ान के दौरान घर्षण के कारण जल जाता है, जलने के बाद आवश्यक तापीय ऊर्जा कहाँ से प्राप्त होगी ये बताना है। तो ये आपको प्राप्त होगी रॉकेट से, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन 105 नंबर, पुच्छल तारा सूर्य के परितः दीर्घ दीर्घवृत्तीय कक्षा में भ्रमण करता है, सूर्य की गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा कॉमेट के पर कॉमेट के प्रत्येक पूर्ण कक्षा के भ्रमण के दौरान किया गया कार्य आपको बताना है कि क्या होगा। तो ये आपका शून्य हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे पास 106 नंबर, एक हेलीकॉप्टर द्वारा केबल की सहायता से बहत्तर किलोग्राम के एक एस्ट्रोनॉट को समुद्र की सतह से 15 मीटर लंबवत दिशा में उठाया जाता है। अगर एस्ट्रोनॉट पर कार्यशील त्वरण का मान जी अपॉन टेन हो तो हेलीकॉप्टर द्वारा किए गए कार्य का मान आपको बताना है कि क्या होगा। तो इसका सही मान हो जाएगा ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी जूल, ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन 107 नंबर, 40 किलोग्राम भार का एक बालक जीने जीने पर चढ़ चढ़ते समय 12 मीटर की लंबवत दूरी 40 सेकंड में तय करता है। गुरुत्वाकर्षण बल के विरुद्ध इकाई समय में किया गया कार्य आपको बताना है कि क्या होगा अगर जी का मान 10 है तब।
तो इसका सही जो वैल्यू हो जाएगा 120 वाट हो जाएगा ए। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 108। समान मात्रा के दो पिंडों के मध्य प्रत्यास्थ प्रत्यास्थ संघट होने पर गतिज ऊर्जा संरक्षित होती है, आपको ये बताना था। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा संग संघट के पश्चात, ए हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है 109 नंबर, आ, रेल का एक डिब्बा जिसकी मात्रा 8000 किलोग्राम है, चौवन किलोग्राम प्रति घंटा के वेग से चलते हुए समान मात्रा के एक दूसरे स्थिर डिब्बे से टकराता है, गतिज ऊर्जा के मान में कमी होगी, कितना कमी होगी आपको ये बताना है। तो इसके मान में चार हजार चार सौ पचास किलो जूल की कमी होगी, ए हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन 110 नंबर, 120 मीटर गहरे कुएं से 2000 लीटर पानी को 5 मिनट में ऊपर लाने के लिए आवश्यक मोटर की ऊर्जा होगी। अगर जी बराबर 9.8 पानी का घनत्व 1 किलोग्राम प्रति लीटर है तब का आपसे पूछा गया है कंडीशन, तो ये हो जाएगा सात दशमलव आठ चार जीरो किलोवाट, ये हो जाएगा राइट आंसर इसका। इस तरह से दोस्तों हमने इकहत्तर से 110 तक का क्वेश्चन कर लिया। आगे हम लोग वीडियो में बढ़ेंगे, इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि बीपीएससी टीआरई तथा stet से संबंधित हम लोग बहुत सारे कंटेंट लाते रहते हैं, आंसर की और प्रॉपर वीडियो सॉल्यूशन भी लाते रहते हैं। और साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप लोग ये देखना ना भूलें कि क्वेश्चन नंबर एक से सत्तर का क्या आंसर होगा, ये देखना जरूर जरूर जाके देखिए। और भी बहुत सारा लिंक हमने दे रखा है, आपको Whatsapp Group का लिंक दे रखा है, वहाँ से ज्वाइन होइए और Telegram Channel से जुड़ना ना भूलिए। आइए हम लोग आगे देखते हैं 111 नंबर क्वेश्चन। हमारे पास 111 नंबर क्वेश्चन है, एक मोटर पंप बिल्डिंग के भूतल से 40 मीटर ऊपर स्थित एक 30 घन मीटर आयतन से टैंक को भरने में 15 मिनट का समय लेता है। अगर मोटर की क्षमता दक्षता 30% हो तो खर्च की गई बिजली की मात्रा होगी क्या होगी, आपको मात्रा ये बताना है। तो ये होगा तिरालीस दशमलव पाँच सात किलोवाट, ये हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है 112, एक एटम में एक इलेक्ट्रॉन दो दशमलव दो गुने दस के पावर छः मीटर प्रति सेकंड के वेग से जीरो दशमलव पाँच तीन एंगस्ट्रॉम अर्धव्यास की वृत्तीय कक्षा में 30 डिग्री के कोण पर गति कर रहा है। अगर इलेक्ट्रॉन की मात्रा नौ गुने दस के पावर माइनस तेरह किलोग्राम हो तो इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग आपको बताना है कि क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पाँच दशमलव दो चार सात गुने दस के पावर माइनस चौंतीस किलोग्राम वर्ग मीटर प्रति सेकेंड, इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। आगे हम लोग देखते हैं 113 नंबर, अगर किसी दृढ़ पिंड के रेखीय तथा कोणीय संवेग का मान समय के साथ अपरिवर्तित रहता है तो पिंड की स्थिति डैश में होगी, क्या होगी आपका? तो इसका सही आंसर हो जाएगा संतुलन, ए हो जाएगा राइट आंसर। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 114, पानी के जहाज के अर्धस्थल पेंदे को भारी बनाया जाता है गुरुत्व केंद्र को, क्या होगा इसका राइट आंसर? तो ये राइट आंसर हो जाएगा नीचे रखने के लिए ए। अगला क्वेश्चन है 115 नंबर, घूर्णन करती एक चकती पर स्थित स्थित एक कण की प्रारंभिक तथा अंतिम कोणीय स्थिति को निम्नानुसार दर्शाया जाता है। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका बी, बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, आ, इसमें बी हो जाएगा राइट आंसर। ये 116 नंबर क्वेश्चन है, किसी दृढ़ पिंड का किसी अक्ष के परितः जड़त्व आघूर्ण आई तथा उसी पिंड की उसी अक्ष के परितः इकाई कोणीय वेग को सम, गति पर घूर्णन गतिज ऊर्जा के ई के मान में संबंध आपको बताना है कि क्या होगा। तो इसका जो सही संबंध है वो हो जाएगा आई बराबर टू के ई ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 117 नंबर, एक फ्लाई फ्लाई व्हील की गति को साठ आरपीएम से तीन सौ साठ आरपीएम बढ़ाने पर चार सौ चौरासी जूल ऊर्जा खर्च होती है, तो फ्लाई व्हील का जड़त्व आघूर्ण होगा क्या होगा आपको ये बताना है। इसमें हो जाएगा जीरो दशमलव सात किलोग्राम वर्ग मीटर ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन 118, एक मोटर के व्हील की कोणीय गति 16 सेकेंड में 1200 आरपीएम से 3120 आरपीएम तक बढ़ जाती है, तो इसके समान कोणीय त्वरण का मान है आपको ये बताना है। तो ये हो जाएगा 40 pi R A D per second square, C हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन हमारे पास 119 नंबर, 119 नंबर में आपको कोणीय वेग का मान बताना है। तो जो कोणीय वेग का सही मान होगा वो हो जाएगा आपका बी नंबर ऑप्शन। आगे हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 120 की तरफ। 120 नंबर क्वेश्चन है आपके पास, पुच्छल तारे की सूर्य से अधिकतम तथा न्यूनतम दूरियां क्रमशः एक दशमलव चार गुने दस के पावर बारह मीटर एवं सात गुने दस के पावर दस मीटर है। अगर सूर्य से निकटतम बिंदु का वेग का मान छः गुने दस के पावर चार मीटर प्रति सेकेंड हो तो दूरस्थ बिंदु का बिंदु पर वेग का मान आपको बताना है कि क्या होगा। तो इसका जो सही मान है वो हो जाएगा 3000 मीटर प्रति सेकेंड, ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे पास 121, एक पदार्थ जिसकी मात्रा कैपिटल एम को दो भागों स्मॉल एम तथा एम माइनस स्मॉल एम में तोड़ा जाता है, एम स्मॉल एम तथा एम किस प्रकार से संबंधित है, आपको गुरुत्वाकर्षण बल अधिकतम कब होगा ये पूछा गया है। तो इसका सही आंसर स्मॉल एम बराबर एम बाई टू, इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन है 122 नंबर, शनि ग्रह पर एक साल पृथ्वी के एक साल के 29.5 गुना के बराबर है, शनि की सूर्य से दूरी क्या होगी अगर पृथ्वी से सूर्य की दूरी एक दशमलव पाँच गुणे दस के पावर आठ किलो किलोमीटर हो, ये आपसे पूछा गया है क्वेश्चन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चौदह दशमलव तीन गुणे दस के पावर आठ किलोमीटर, ए हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन 123 नंबर है, किसी द्रव्य द्वारा आरोपित दाब की गणना करने के लिए प्रयुक्त पास्कल का नियम लागू होता है जब, तो इसका क्या रीजन है, तो इसके पीछे का रीजन है आपका स्थिर अवस्था में हो तब ये होगा राइट आंसर ए। अगला क्वेश्चन है 124 नंबर, समीकरण जो कि सेंटीग्रेड फ़ारेनहाइट तथा रियूमर तापमान स्केल में संबंध व्यक्त करता है वो क्या होगा आपको ये बताना था। तो ये आपका C by hundred is equal to F minus thirty two by one eighty is equals to R by eighty, ये हो जाएगा राइट इक्वेशन।
125 नंबर, एक कुंडली में 0.2 वोल्ट का औसत प्रेरित ईएमएफ तब दिखाई देता है जब इसमें धारा को 0.2 सेकंड में एक दिशा में 5.0 एम्पियर से विपरीत दिशा में 5.0 एम्पियर में बदल दिया जाता है। कुंडली का स्वप्रेरक तो क्या होगा आपको ये बताना है। तो ये आपका जीरो दस फोर दशमलव फोर पॉइंट जीरो ये वाला आप ऑप्शन हो जाएगा ए। आगे हम जो लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 126 126 नंबर क्वेश्चन है, एक गिलास के ब्लॉक का आयतन 15000 घन सेंटीमीटर है, इसको 20 डिग्री सेंटीग्रेड से 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करने पर इसके आयतन में 5 घन सेंटीमीटर की वृद्धि हो जाती है। ब्लॉक के रेखीय प्रसार गुणांक का मान क्या होगा आपको ये बताना है। तो इसका जो सही मान हो जाएगा वो हो जाएगा आपका चार दशमलव चार गुने दस के पावर माइनस छः डिग्री सेंटीग्रेड इनवर्स, ए हो जाएगा राइट आंसर। 127 नंबर क्वेश्चन है हमारे पास, वाटरफॉल के उच्च उच्चतम बिंदु तथा न्यूनतम बिंदु पर पानी का तापक्रम क्या होगा आपको ये बताना है। तो जो पानी का सही तापक्रम हो जाएगा वो हो जाएगा आपका आ, असमान हो जाएगा, बी हो जाएगा राइट आंसर। 128 नंबर क्वेश्चन है, निश्चित दाब पर किसी उच्च गतिज निकाय में होने वाले भौतिक परिवर्तन को क्या कहते हैं? तो इसे कहा जाता है समदाब रेखीय प्रक्रम, ए हो जाएगा राइट आंसर। 129 नंबर क्वेश्चन है हमारे पास, आपको बताना है कि गैस की आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन का मान क्या होगा। तो इसमें सही मान हो जाएगा 50 कैलोरी, बी हो जाएगा राइट आंसर। 130 नंबर, उस प्रक्रिया को जिसमें ऊर्जा ऊष्मा एवं कार्य के परस्पर लेन देन के पश्चात निकाय अपने पूर्व अवस्था में आ जाते हैं को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है चक्रीय प्रक्रिया, बी हो जाएगा राइट आंसर। 131 नंबर, गुब्बारे से अचानक हवा निकालने पर गुब्बारा हो जाता है, कैसा हो जाता है गुब्बारा? तो गुब्बारा आपका ठंडा हो जाता है, बी राइट आंसर। आगे हम लोग देख लेते हैं 132 नंबर क्वेश्चन, आदर्श गैस के समतापीय प्रसार के लिए ऊष्मा गति गतिकीय के प्रथम नियम का समीकरण आपको दिया गया है, तो ये क्या हो जाएगा आपको ये बताना है कि समीकरण क्या हो जाएगा। तो ये आपका हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा option number A right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 133 नंबर, कार के चलते समय टायरों में हवा का दबाव कैसा हो जाता है? तो ये हो जाता है आपका बढ़ जाता है दबाव, बी हो जाएगा राइट आंसर। 134 नंबर क्वेश्चन है, 27 डिग्री सेंटीग्रेड ताप एवं एक वायुमंडलीय दबाव पर किसी गैस की दी गई मात्रा का आयतन 100 सीसी है, 327 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर उसका आयतन क्या होगा आपको ये बताना है। तो ये हो जाएगा 200 सीसी, राइट आंसर ए। एक सौ एक सौ पैंतीस नंबर, किसी अणु द्वारा दो क्रमानुगत संगठनों के मध्य चली गई औसत दूरी क्या कहलाती है आपको ये बताना है। तो इसे कहा जाता है औसत मुक्त पथ, ए हो जाएगा राइट आंसर। 136 नंबर क्वेश्चन है, प्लस माइनस ई आवेश के आठ द्विघूर्णों को एक घन के अंदर रखा गया है, घन से निकलने वाले कुल फ्लक्स का आपको मान बताना है कि क्या हो जाएगा मान, तो ये आपका शून्य हो जाएगा मान ए। अगला क्वेश्चन है आपके पास एक सौ सैंतीस नंबर, ए अर्धव्यास के एक अर्धवृत्त के आकार की घुमावदार आकृति को समान रूप से आवेशित करने पर इकाई लंबाई पर आवेश की मात्रा लैम्डा हो जाती है। आकृति के केंद्र पर विद्युत क्षेत्र का मान आपको बताना है कि क्या हो जाए। इसका सही मान हो जाएगा आपका lambda upon four epsilon naught A हो जाएगा राइट आंसर सी। अगला क्वेश्चन हमारे पास एक सौ अड़तीस नंबर है। दो बिंदु आवेश जो एक दूसरे से डी दूरी पर स्थित है नाइन न्यूटन बल द्वारा एक दूसरे को विकर्षित करते हैं। अगर इस दूरी को डी से बढ़ाकर थ्री डी कर दिया जाए तो दोनों आ, दोनों के मध्य लगने वाले विकर्षण बल होगा कितना होगा आपको ये बताना है। तो ये हो जाएगा एक न्यूटन, ए राइट आंसर हो जाएगा। आगे आ जाते हैं हम लोग एक सौ उनचालीस नंबर क्वेश्चन पे कि एक, एक चालक जिसमें से धारा प्रवाहित हो रही है पर कुल आवेश नेट चार्ज की प्रकृति होगी, कैसा होगा यह प्रकृति? तो ये हो जाएगा आपका शून्य, नेट चार्ज हो जाएगा जीरो, सी हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है आपके पास एक सौ चालीस नंबर, एक सौ चालीस नंबर क्वेश्चन है। नीचे दिए गए एक चित्र दिया गया है, उसमें विभिन्न प्लेटों की इंटरलॉकिंग से एक गैस, एक गैंग संधारित्र बनाया जाता है। क्रमानुगत प्लेटों के मध्य दूरी जीरो दशमलव आठ आठ पाँच सेंटीमीटर हो तथा प्लेटों के मध्य अतिव्यापी क्षेत्रफल का मान पाँच वर्ग सेंटीमीटर हो तो संधारित्र की धारिता का मान होगा, जबकि एप्सिलॉन not का वैल्यू दिया है eight point eight five into ten to the power minus twelve. आपको ये बताना है, तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा आपका बी, फोर पिको फैराड, बी हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है हमारे पास एक सौ इकतालीस नंबर, एक सौ इकतालीस नंबर में आपको बताना है, चित्र दिया गया है, इसमें संधारित्र की समतुल्य धारिता का मान आपको बताना है कि क्या होगा। तो सही मान जो है वो हो जाएगा आपका B, two epsilon naught eight upon D हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है हमारे पास एक सौ बयालीस नंबर, आपको एक परिपथ में ए तथा बी बिंदु के मध्य समतुल्य प्रतिरोध का मान आपको बताना है कि क्या हो जाएगा। तो इसका सही मान जो है R upon R upon two ये हो जाएगा, बी हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन 143 नंबर, विद्युत परिपथ में प्रयुक्त फ्यूज के लिए कौन सा अवयव महत्वहीन है? तो महत्वहीन अवयव है लंबाई, लंबाई कोई डिटरमाइन नहीं करता है। अगला क्वेश्चन है हमारे पास 144 नंबर, 144 नंबर क्वेश्चन में आपको ए तथा बी के मध्य प्रतिरोध का मान आपको बताना है। ये रहा आपका चित्र, तो इसमें जो सही प्रतिरोध का मान है वो हो जाएगा आपका जीरो दशमलव आठ आठ गुने दस के पावर माइनस चार ओमेगा बी सी हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है हमारे पास 145 नंबर, मुक्त क्षेत्र में स्थित दो समानांतर तार एक दूसरे से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित है, इनमें से एक ही दिशा में प्रवाहित धारा का मान 10 एम्पियर है। दोनों चालक एक दूसरे पर बल आरोपित करते हैं। चालक की प्रति इकाई लंबाई पर लगने वाले बल का मान आपको बताना है क्या होगा। तो ये हो जाएगा दो गुने दस के पावर माइनस चार न्यूटन आकर्षण बल हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन है 146 नंबर, एक मोटर 210 वोल्ट का बैक ईएमएफ उत्पन्न करता है, जबकि इस पर आरोपित विभव का मान 240 वोल्ट है और आर्मेचर से प्रवाहित धारा 5 एम्पियर है। मोटर द्वारा खर्च की गई ऊर्जा का मान क्या होगा? तो इसका सही मान हो जाएगा 150 वाट, ये हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन एक नंबर है, परिपथ के सिरों पर लगाए गए विभव का आपको मान बताना है जब एक एलसीआर परिपथ में चालक के सिरों पर विभवांतर 60 वोल्ट, संधारित्र के सिरों पर विभवांतर 30 वोल्ट तथा प्रतिरोध के सिरे पर विभवांतर 40 वोल्ट है, तब आपको बताना है कि विभव का मान क्या होगा। तो जो सही विभव का मान हो जाएगा वो हो जाएगा 50 वोल्ट, सी हो जाएगा राइट आंसर। 148 नंबर क्वेश्चन, एक ट्रांसफार्मर की दक्षता 80 प्रतिशत है, यह यह 4 किलोवाट तथा 100 100 वोल्ट पर काम करता है। अगर द्वि द्वितीय कुंडल कुंडली का विभव 240 वोल्ट हो तो प्राथमिक कुंडली में प्रवाहित धारा का मान क्या होगा, आपको ये बताना है। तो इसका सही मान हो जाएगा 40 एम्पियर, सी हो जाएगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है एक सौ उनचास नंबर, एक धातु की प्रकाश विद्युत की सीमांत आवृत्ति का मान आपको दिया गया है। तो इसमें आपसे पूछा गया है उत्सर्जित फोटो इलेक्ट्रॉन की अधिकतम गतिज ऊर्जा का मान आपसे पूछा गया है, तो सही आंसर हो जाएगा आपका बी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन 150 नंबर है, अगर इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की गतिज ऊर्जा समान हो तो इनकी डी ब्रोगली तरंगदैर्ध्य का मान डी डी ब्लो डी ब्रोगली आपका मान बताना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा, ए राइट आंसर हो जाएगा इसका, इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा। तो इस तरह से दोस्तों हमने टोटल 150 क्वेश्चन जो है आपका फिजिक्स का वो कंप्लीट कर लिया है। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपका कितना मार्क्स आया है। वन ट्वेंटी मार्क्स में 30 मार्क्स स्टार्टिंग का तो वो क्वालिफाइंग रहा। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए और ये भी बताइए कि आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ताकि कट ऑफ वाला वीडियो लाएं उसमें हमें सुविधा हो पाए। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। अब वीडियो में बन ही गए हैं तो लाइक कर दीजिए वीडियो को, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।